गुड मॉर्निंग आज हम पढ़ेंगे standard five English medium subject Hindi निकालो चैप्टर फाइव चिड़ियाघर की सैर पेज नंबर थर्टी चलो सेकंड क्वेश्चन तक हमने अभ्यास में कर लिया था, अब आज पढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन निम्नलिखित अंश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ कुछ अंश दिए, उसको पढ़ के प्रश्न के उत्तर देने हैं। कुछ अजब, कुछ गजब, इसमें कुछ अजब और कुछ गजब बातें हैं। देखिए, अगर आप कभी गौर करोगे, अगर आप कभी गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि छोटे बच्चे अपनी पलकों को एक मिनट में औसतन एक से दो बार झपकाते हैं, जबकि वयस्कों में यही संख्या करीब दस होती है। इसमें क्या कहना चाहते हैं कि आप ध्यान से देखोगे, गौर करोगे तो आपको पता चलेगा कि जो छोटे बच्चे होते हैं वो एक मिनट में अपनी पलकें कितनी बार झपकाते हैं? एक से दो बार झपकाते हैं एक मिनट में। और यही संख्या वयस्क में, यानी कि बड़ों में करीब दस की होती है, वो एक मिनट में दस बार झपका देते हैं। समझ में आया? फिर है, हमारे शरीर को एक वक्त एक वक्त का खाना पचाने या हजम करने में करीब बारह घंटे का समय लगता है। हमारा जो शरीर है उसको खाना हजम करने के लिए कितने वक्त का टाइम लगता है? तो करीब बारह घंटों का समय लगता है। क्या आपको पता है कि हमारे यानी मानव शरीर में नाक व कान दो ऐसे अंग हैं जिनका आकार पूरे जीवन काल तक बढ़ता रहता है? आपको पता चला कि हमारा शरीर है उसमें दो अंग ऐसे हैं जिसका हम जीते हैं तब तक वो दो अंग बढ़ते ही रहते हैं। कौन से दो अंग हैं? नाक व कान। क्योंकि हमारी हाइट भी अमुक उम्र से बढ़नी कम हो जाती है, लेकिन नाक व कान दोनों ऐसे अंग हैं जो हम जब तक जीवित रहते हैं पूरे जीवन काल तक, वो दोनों अंग है जिसका आकार पूरे जीवन काल तक बढ़ता रहता है जब तक हम जीते हैं तब तक। तो यह क्वेश्चन दिए है, छोटे बच्चे और वयस्कों की पलकें झपकने में क्या अंतर है? तो मैंने आपको बताया कि छोटे बच्चे एक मिनट में एक से दो बार झपकाते हैं और बड़े वयस्कों तो उसको वयस्कों की वयस्कों में यही संख्या करीब दस की होती है। छोटे बच्चे एक से दो बार झपकाते हैं और वयस्क के वयस्कों दस बार झपका झपका देते हैं। समझ में आया? फिर सेकंड क्वेश्चन है, हमारे शरीर के कौन सा कार्य, हमारे शरीर को कौन सा कार्य करने में बारह घंटे लगते हैं? तो हमारे हमारे शरीर को एक वक्त का खाना पचाने या हजम करने में करीब बारह घंटों का समय लगता है।
फिर थर्ड क्वेश्चन है, शरीर के ऐसे कौन से दो अंग हैं जो पूरे जीवन काल तक बढ़ते रहते हैं? तो उसका आंसर है, शरीर के दो अंग है, नाक और कान। वो दो अंग है जो पूरे जीवन काल तक बढ़ते रहते हैं। फिर फोर्थ क्वेश्चन है, कोई बहुत धीरे चलता है तो लोग कहते हैं यह कछुए की चाल चल, चल रहा है। अब तुम ही बताओ कि तेज चलने वाले तेज चाल चलने वाले को क्या कहेंगे? तो तेज चाल चलने वालों को हवा की चाल चलने वाला कहेंगे, क्योंकि बहुत धीरे चलता है उसके क्या कहते हैं, कछुए की चाल चलता है। तो जब वो तेज चाल चलने वाला होता है उसको क्या कहते हैं, हवा की चाल चलने वाला। फाइव है, फाइव क्वेश्चन है, चिड़ियाघर में जाकर क्या क्या नहीं करना चाहिए? तो आंसर में क्या आएगा, चिड़ियाघर में जाकर हमें पिंजरे के नज़दीक नहीं जाना चाहिए, शोर नहीं करना चाहिए, जानवरों को चिढ़ाना नहीं चाहिए, जानवरों को कंकड़ नहीं फेंकने, कंकड़ और कंकड़ या खाना फेंकना नहीं चाहिए। आया समझ में? चिड़ियाघर में जाके हमें ये नहीं करना चाहिए। तो आज आपका होमवर्क क्या है, थर्ड क्वेश्चन है, उसमें जो थ्री क्वेश्चन दिए हैं वो आपका होमवर्क है। Thank you.